हेलो गाइस, मैं मनीष गोयल स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से अपने चैनल में Manish Goyal Sir में। और आज हम लोग एक इंटीग्रेशन के दूसरे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो कि आपकी फॉर्म में होगा p x plus q upon a x square plus b x plus c in between. इससे पहले मैंने आप लोगों को जो फॉर्म बताई थी वो मैंने कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड एक्सप्लेन कर दिया है और कुछ बच्चों के कहने पर बीच में मैंने आप लोगों को पार्शियल फ्रैक्शन के वीडियोस तीन अपलोड कर दिए हैं और अब मैं जो पार्शियल फ्रैक्शन के वीडियो अपलोड करूंगा उसमें सिर्फ और सिर्फ आपके साथ कुछ अच्छे क्वेश्चंस जो कि बोर्ड एग्जाम्स के लेवल के होंगे वो डिस्कस करने वाला हूं। और उससे पहले अपने इंटीग्रेशन की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम जिस फॉर्म पे बात करने जा रहे हैं that is of the form which is written on the screen as you are seeing. तो this is your exercise 19.19 from the R.D. Sharma. इससे पहले मैंने आप लोगों को 19.15 के बारे में बताया था। बीच की जो एक्सरसाइज हैं उन सब की फॉर्म कुछ अलग नहीं है, उसके लिए मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं बहुत जल्दी, ठीक है। तो उससे पहले आज हम इस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आपके पास फंक्शन न्यूमरेटर में लीनियर लिखा हुआ है, डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक लिखा हुआ है, तो एक चीज़ तो कंफर्म है कि इसको हम लोग लेट करते थे डिनोमिनेटर में टी, तो पहला न्यूमरेटर हट जाता था। ऐसे क्वेश्चन हमने किए थे सब्सटीट्यूशन। लेकिन अगर यहाँ पे ऐसा देखने को नहीं मिलेगा तो इसकी एल्गोरिथम क्या होने वाली है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। तो this is going to be a very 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 important video for all of you guys, so please watch this video with full attention, right. तो देखिए अब हमने करना क्या है, जो हमारे पास न्यूमरेटर में फंक्शन लिखा हुआ है उसको हम लिखने वाले हैं p x plus q is equals to lambda d y d x bracket में a x square plus b x plus c and plus mu. तो यहाँ आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ इस लैम्डा और म्यू की जगह आप चाहें तो कोई भी अदर कांस्टेंट ले सकते हैं। तो कुल मिला के हमने इस इक्वेशन को क्या लिखा, p x plus q is equals to lambda और ये हो गया आपका टू ए एक्स प्लस बी और प्लस म्यू। तो आप इस फॉर्म को अब इस तरीके से लिखेंगे और यहाँ पे आपको समझ में आ ही गया कि अब आपका जो इंटीग्रेशन होने वाला है that will be what in the form of, तो यहाँ पे पी एक्स प्लस क्यू को आप लिखने वाले हैं lambda two a x plus b plus mu और अपॉन में क्या होने वाला है, अपॉन में आपका आएगा a x square plus b x plus c और ये हो गया आपका डी एक्स। अब हमें मालूम है कि अगर हम यहाँ से डिनोमिनेटर में इस टर्म को लेट करेंगे तो आप देखिए सबको दिख रहा है कि जो two a x plus b है ये इसका डेरिवेटिव नज़र आ रहा है। देखिए आप ध्यान से देखिए, तो यहाँ पे हमारा जो मेन टारगेट रहेगा वो टारगेट ये रहेगा कि हमको यहाँ पर लैम्डा और म्यू की वैल्यू को ऑब्टेन करना है। तो यहाँ तक इस कॉन्सेप्ट को आप ठीक से समझ लें और देख लें कि मैंने क्या किया है। इसके बाद मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हम लैम्डा और म्यू की वैल्यू कैसे ऑब्टेन करेंगे with the help of an example, and that is the example I am going to choose from your text book NCERT from the page number from the page number 313, right बच्चों। तो पेज 313 से मैं आपका ये एग्जाम्पल ऑब्टेन कर रहा हूँ NCERT, ठीक है। यहाँ पे ये फॉर्म आपके पास, और क्वेश्चन क्या है आपका वो देख लें आप। क्वेश्चन है बच्चों आपका न्यूमरेटर में फंक्शन जो दिया हुआ है that is x plus two, और डिनोमिनेटर में फंक्शन दिया हुआ है बच्चा आपको two x square plus six x plus five और डी एक्स। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि अगर आप अभी नीचे वाले फंक्शन को लेट करते हैं तो ऊपर वाला फंक्शन नहीं हटने वाला, तो हम क्या करेंगे फाइनली, तो we will write it in the form of x plus two equals to lambda, then d y d x of what, d y d x of बच्चों होने वाला है आपका two x square plus of six x plus of five and plus mu. तो यहाँ तक मेरी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई होगी कि अब मुझे करना क्या है इसके अंदर। देखिए थोड़ा सा मैंने इसको यहाँ पे छोटा कर दिया है। तो अब आप देखें इसको कि अब मैं इसको लिखने वाला हूँ x plus two. जब मैं इस फंक्शन को राइट साइड में डिफ्रेंशिएट करूँगा तो what will be it, four x plus six and plus mu. तो यहाँ जब आप आर एच एस में देखेंगे तो जो x का कोफिशिएंट है, जब मैं इस लैम्डा को मल्टीप्लाई कराऊंगा तो वो मेरे को कितना मिलने वाला है, फोर लैम्डा, और यहाँ से जो x का कोफिशिएंट है वो मेरे को कितना मिलने वाला है, वन। तो यहाँ से आप देखेंगे कि जो लैम्डा की वैल्यू निकल के आई बच्चों वो कितनी हो गई, वन बाय फोर। अब आप यहाँ से इस लैम्डा को अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपके पास कांस्टेंट आएगा सिक्स लैम्डा प्लस म्यू, और यहाँ जो आपके पास कांस्टेंट है वो कितना है, टू। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो लैम्डा की वैल्यू कितनी है, वन बाय फोर, तो ये हो गया two minus six into one by four, तो ये टू टाइम्स कैंसिल, ये three times cancel, is equals to कितना हो गया म्यू। तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरे पास जो म्यू की वैल्यू आएगी वो that will be what, one by two. तो इस तरीके से लैम्डा और म्यू की वैल्यू मैं दोनों निकाल चुका हूँ। अब आप सभी को मालूम है कि मैं इसको किस फॉर्म में लिखने वाला हूँ। अब मैं इस फॉर्म को लिखूंगा जो कि आपको मालूम ही है।
I will write it, मैं इस x प्लस टू को lambda four x plus six upon में कितना two x square plus six x plus five d x, then mu की वैल्यू, तो हम वैल्यू अगली स्टेप में रिप्लेस करेंगे, म्यू अपॉन में कितना two x square plus six x and plus five. तो यहाँ पर इसके बाद हम लोग इसमें क्या करने वाले हैं, हम लोग लैम्डा की वैल्यू रिप्लेस करने वाले हैं। तो लैम्डा की वैल्यू हमने रिप्लेस की, that is what one by four. तो आपका जो फंक्शन मेरे पास बना वो बना फोर एक्स प्लस सिक्स अपॉन में कितना two x square plus of six x and plus of five. इसके बाद जो नेक्स्ट आ रहा है मेरे पास म्यू के साथ, तो म्यू की वैल्यू कितनी ऑब्टेन की है मैंने वन बाई टू, तो ये हुआ one by two and that will be what d x over of, over of कितना आया आपका two x square plus six x plus five. तो एक काम कर लेता हूँ मैं इसमें से, जैसा कि आप लोगों को मैंने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमको यूनिटी करना होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पेन चेंज किया और इसको यहाँ पे टू कॉमन ले लिया। तो टू कॉमन लेने के बाद ये जो वैल्यू मेरे पास बचने वाली है it will be what x square plus three x and plus of five by two. तो यहाँ तक सब लोग श्योर हो जाएँ कि मैंने जो उस स्टेप को लिखा हुआ है वो क्या लिखा हुआ है। अभी ये बात तो क्लियर ही है कि मैं इस स्टेप को लेट करूँगा टी, तो ये टर्म हट जाएगा। तो मैं यहाँ फाइनली इसको लिखे देता हूँ। तो बच्चों ये कितना हो गया मेरे पास one by four d t over t, और यहाँ मेरे पास कितना बचा वन बाय फोर। अब अगली स्टेप सभी ने मालूम है मेरे को क्या लिखना है इसमें डी एक्स। तो मैं यहाँ पर जो x का कोफिशिएंट है थ्री, तो उसका हाफ कितना हो गया थ्री बाई टू। तो मैं थ्री बाई टू का होल स्क्वायर प्लस करूँगा और थ्री बाई टू का होल स्क्वायर क्या करने वाला हूँ, माइनस करने वाला हूँ। तो यहाँ देखें ध्यान से इस चीज़ को। तो यहाँ मैंने एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो है, तो ये हो गया x square plus three x plus मैंने थ्री बाय टू का होल स्क्वायर किया प्लस और थ्री बाई टू का होल स्क्वायर किया माइनस, तो ये हुआ मेरा फाइव बाई टू और माइनस का थ्री बाई टू का होल स्क्वायर जब मैं माइनस करूँगा तो it will be what nine by four. तो यहाँ एलसीएम जो मेरे को मिलने वाला है फोर और ये मेरे पास आ जाएगा टेन माइनस नाइन, तो that will be what one by two. तो finally what I will write it, I will write it one by four d t over t D t over t plus one upon four, और ये हो गया मेरे पास d x over of x plus three by two whole square and plus of one by two whole square. तो यहाँ तक की बात सभी बच्चों को क्लियर हो गई होगी। तो देखिए अब मैं इसमें क्या करने वाला हूँ, तो ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन अभी मैंने यहीं लिखा हुआ है आपके सामने। देखिए अब मेरे को इसमें कुछ नहीं करना, simply I am going to apply the formula. तो फाइनली जो आंसर आपका होने वाला है that will be what, one by four, और ये कितना हो जाएगा आपका लॉग टी, और टी मैंने किसको माना था, that is what two x square plus six x plus five, and then this is what one by four, और ये जो फॉर्मूला है d x over x square plus a square, तो this is what, uh, one upon a tan inverse x upon a. तो वन अपॉन ए का मतलब कितना हुआ, इंटू वन बाई टू, तो ये टू चला जाएगा मेरा ऊपर, और ये हो गया मेरे पास tan inverse x upon a, तो it will be what two x plus three upon में कितना आने वाला वन बाई टू, तो वो कैंसिल, एंड प्लस सी, इस टू को मैंने इससे कैंसिल हुआ, तो ये आपके पास जो आंसर आया this is your final answer. तो मेरी बात यहाँ तक सब बच्चों को समझ में आ गई होगी कि इस टाइप के क्वेश्चंस को हमने किस तरीके से सॉल्व करना है। तो अगर आप अपने NCERT की एक्सरसाइज की बात करते हैं तो एक क्वेश्चन में आपको NCERT के जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो एक्सरसाइज 7.4 से लिया गया है जनरली, ठीक है। यहाँ पे इस एक्सरसाइज के अंदर, <clears throat> ठीक है, और जो हम R.D से बात करेंगे तो ये कॉन्सेप्ट आपका 19.19 में देखने को मिलेगा। तो यहाँ इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड मैं एक क्वेश्चन आप लोगों का पिक कर रहा हूँ, that is what, that is question number, question number, तो there are, uh, to और थ्री क्वेश्चन। एक तो क्वेश्चन यहाँ पे जो आपका दे रखा है वो 18 है और एक क्वेश्चन नंबर आपका 22 है। तो मैं दोनों क्वेश्चन यहाँ पे आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 18 की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 18 हमारा क्या है वो देख लें आप लोग, five x minus two upon में कितना है बच्चों, that is three x square plus two x plus one, और ये हो गया डी एक्स। तो आप सभी को मालूम है हमने इसको लिखना क्या है, तो हमारा जो लिखने का procedure that we will write it five x minus two is equals to lambda d y d x of what, तो थ्री एक्स स्क्वायर, तो थोड़ा सा स्टेप यहाँ हम अपनी शॉर्ट कर लेते हैं, समझ में तो आई गया सभी को। तो इसका स्क्वायर कितना होने वाला, डिफ्रेंशिएट कितना बोले होने होने वाला है, six x plus two x का डेरिवेटिव कितना होगा, two and plus mu. Now we will compare the coefficient. तो यहाँ से आर एच एस से मुझे जो एक्स का कोफिशिएंट मिलेगा वो कितना होगा, सिक्स लैम्डा, ठीक है, और एक्स का कोफिशिएंट कितना होगा, फाइव। तो देयरफॉर जो लैम्डा की वैल्यू निकल के आई बच्चों वो कितनी आई, फाइव बाय सिक्स। अब अगर हम इसमें कांस्टेंट टर्म को लें तो ये हो जाएगा two lambda plus mu is equals to कितना है, माइनस टू। तो म्यू इज इक्वल्स टू कितना हो गया बच्चों, माइनस टू और minus of two into five by six. तो यहाँ से ये कैंसिल हुआ थ्री टाइम्स, तो ये हो गया माइनस का थ्री टू जस्ट सिक्स और माइनस का फाइव, तो ये हो जाएगा आपका माइनस का इलेवन बाय थ्री। तो यहाँ तक मेरे साथ सब बच्चे इस क्वेश्चंस को करें और इसके बाद अब सभी को मालूम है कि जो अगली स्टेप है हमारी वो क्या होने वाली है। तो this is your question number eighteen. तो यहाँ से जब हम इसमें लैम्डा और म्यू की वैल्यू रिप्लेस करेंगे जो फंक्शन को हमें लिखना होता है, तो फंक्शन को लिखने का जो तरीका होने वाला है वो क्या होने वाला है। तो यहाँ पे हमने पेन को चेंज किया, now we are going to write it कि इस फंक्शन को हमको lambda six x plus two plus mu की फॉर्म में लिखना है और जो लैम्डा की वैल्यू मेरे को मिली है यहाँ पे that is what five by six. तो ये हो गया five by six six x plus two upon में कितना आया मेरे पास, three x square plus of two x plus of one d x, और म्यू की जो वैल्यू मिली मेरे को वो कितनी हुई है, माइनस का इलेवन बाई थ्री। तो यहाँ ये इलेवन बाई थ्री और ये कितना हुआ डी एक्स और अपॉन में कितना आया मेरे पास, that is what three x square plus of two x and plus of one. तो यहाँ तक सब बच्चों को क्लियर हो चुका होगा कि हमने किस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे अप्लाई किया है। अब आप देख रहे हैं कि सेकेंड टर्म की अगर हम बात करें तो सेकेंड टर्म के अंदर इसमें हमको कंप्लीटिंग स्क्वायर अप्लाई करना है। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर करने के लिए सबसे पहले हमको एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उसको क्या करना पड़ेगा, यूनिटी करना पड़ेगा। तो उसको यूनिटी करने के लिए हमने क्या किया, तो यहाँ तो हमको मालूम है कि इसको हम लेट करेंगे, तो ये हमने लिख लिया फाइव बाई सिक्स और इस फंक्शन को हमने डायरेक्ट लिख दिया डी टी अपॉन टी और माइनस का ये हो गया बच्चों इलेवन बाय थ्री मैंने कॉमन ले लिया नाइन और यहाँ से ये हुआ हमारे पास डी एक्स अपॉन में कितना आया एक्स स्क्वायर प्लस में कितना आया बच्चों two by three x and plus में कितना आया वन। अब आप सभी को मालूम है कि इसमें हमें कितना ऐड करना है, तो हमें ये मालूम है कि x का जो कोफिशिएंट है वो टू बाई थ्री है, तो टू बाई थ्री का हाफ कितना होने वाला है वन बाई थ्री। तो मैंने यहाँ पर वन बाई थ्री का होल स्क्वायर किया प्लस और वन बाई थ्री का होल स्क्वायर किया मैंने माइनस, तो ये हो गया वन बाय नाइन। तो यहाँ से फाइनली जो हमारे पास अगली स्टेप होने वाली है वो क्या होने वाली है, तो ये मैंने इसमें डिवाइडेशन किया, थोड़ा ध्यान से देखेंगे इस बात को कि ये स्टेप जो हमारे पास होगी that will be what five by six d t upon t minus of eleven by nine, और ये हो जाएगा बच्चों डी एक्स अपॉन में कितना x plus one by three का होल स्क्वायर, और इसको मैं सॉल्व करूँगा इन दोनों टर्म को, तो one minus one by nine it will be what eight upon nine, तो that will be what two under root two upon three whole square. तो यहाँ तक आपको स्टेप क्लियर हो गई होगी सब बच्चों को हमने क्या किया। अब आप सभी को मालूम है कि आपको जब इसमें फॉर्मूला अप्लाई करना है तो ये वैल्यू कितनी मिलेगी हमको five by six log t, t का मतलब कितना हुआ three x square plus of two x plus of one minus of eleven upon nine, और फॉर्मूला लगने वाला है यहाँ पे वन अपॉन ए, तो that is one upon two under root two by three tan inverse, तो टेन इनवर्स एक्स, तो that is what x plus one by three, और अपॉन में कितना आया two under root two by three. तो यहाँ जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सभी को मालूम है कि यहाँ से ये टर्म इससे कैंसिल, तो ये वन अपॉन कितना बचने वाला है अंडर रूट के अंदर, तो two under root two upon three, nine minus one eight, eight का मतलब हुआ टू टू का square four, four into two eight, तो नाइन बाय हमारा आंसर आ रहा है इसमें eleven upon six under root two, जबकि बुक में जो आंसर दे रखा है वो eleven minus three under root two. तो देयर इज सम एरर, और वो एरर कहाँ हो रही है, ये हुआ टू थ्री जस्ट six minus six minus eleven by three, तो यहाँ से three x plus one upon में रूट टू, और, और, और गलती कितनी हुई है कुछ समझ में नहीं आ रहा। यस, गलती मिल चुकी है। तो गलती क्या है मैं वो बताने जा रहा हूँ आप लोगों को। तो मैंने यहाँ से जब थ्री कॉमन लिया तो यहाँ पे कितना आने वाला है बच्चों, यहाँ पे आएगा वन बाय थ्री, राइट। तो one by three minus one by nine, तो it will be what, three minus one, that will be what two. तो ये होगा केवल और केवल अंडर रूट टू, राइट। तो ये मिस्टेक हुई है। यहाँ पे जो टर्म मेरे को आएगा वो कितना आने वाला है, वो आने वाला है अंडर रूट टू थ्री एलसीएम लिया नाइन, थ्री थ्री या nine, yes, under root two by three का होल स्क्वायर, राइट। तो यहाँ पे under root two by three का मतलब ये टर्म नहीं आएगा, ठीक है, तो ये टर्म यहाँ नहीं आएगा। तो जब आप फाइनली सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर मैच हो जाएगा। तो this is your question number 18। Now we are going towards question number 22। तो one more question we are going to solve. तो क्वेश्चन नंबर 22 मैं आपके लिए सॉल्व करने जा रहा हूँ, और वो क्वेश्चन क्या है देखें, that is x plus three and in denominator it is x square minus two x minus five and d x. तो हम पहली स्टेप में क्या लिखने वाले हैं इसको, we will write it x plus three lambda, और ये हो गया आपका two x minus two plus mu. तो यहाँ से two lambda is equals to one, तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आई one by two, and, uh, what about the mu, तो इट इज़ व्हाट माइनस का two lambda plus mu is equals to three, then mu is equals to what three plus two lambda, right. तो mu is equals to what, lambda की वैल्यू वन बाई टू है, तो mu is equals to what four. तो यहाँ तक सब बच्चों को मेरी बात क्लियर। तो यहाँ देख लें हमने कोई गलती तो नहीं की, minus two lambda plus mu is equals to three, तो mu is equals to three plus two lambda, lambda की वैल्यू वन बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो म्यू की वैल्यू आ चुकी है फोर। अब हमने लिखना क्या है, now we will write it, how we will write it, one by two and that is what two x minus two, and in denominator we will write it x square minus 2x minus 5 and dx. What about the mu? The value of mu is what? It is what 4, and this is what now dx upon में कितना x square minus 2x minus 5। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि x का कोफिशिएंट ऑलरेडी 1 है, तो what we will add, तो we will have to add plus 1 and minus 1। तो इस तरीके से ये जो फॉर्मूला हमारे पास बनने वाला है, तो ये हो जाएगा वन बाई टू, और इसको हम लिख लेंगे डी टी ओवर टी, और ये हो गया बच्चों प्लस फोर, और ये हुआ हमारे पास डी एक्स अपॉन इस टर्म को और इस टर्म को लेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स माइनस वन का whole square minus of six under root six का होल स्क्वायर, राइट। तो इसके बाद जो फॉर्मूला हमको अप्लाई करना है तो वो फॉर्मूला हुआ हमारा वन अपॉन टू और ये हो गया लॉग टी, और टी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे हमारे पास x square minus of two x minus of five और ये हुआ प्लस फोर, ये हो गया x square minus a square that is one upon two a. तो टू ए का मतलब यहाँ पे कितना मिलने वाला है मेरे को, two under root six and log of x minus a, तो this is what x minus one minus under root six and x plus a, तो x minus one plus under root six plus c and two से कैंसिल किया हमने टू, तो this is your final answer. तो ये आपके एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर के जो क्वेश्चन हैं वो मैंने आपको दोनों सॉल्व करके दिखा दिए हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन एंड ट्वेंटी टू। और रेस्ट प्रैक्टिस के लिए आप go through the refresher. In next video we will discuss the question in the form px plus q upon में ax square plus bx plus c, जो कि अंडर रूट में होगा। मेथड वही होने वाला है, सिर्फ और सिर्फ इसमें हमें करना क्या है कि फॉर्मूले हैं वो हमारे डिफरेंट हो जाएंगे। Till then thank you so much.